तीन दिवसीय सांसद खेल महोत्सव का आगाज राजधानी रांची स्थित खेल गांव में होने जा रहा है। इसकी शुरुआत 17 फरवरी को होने वाली है। महोत्सव में चयनित खेल archery, athlete, wushu kabaddi, badminton, योगासन, बैट डिस्प्ले है। इस बात की जानकारी सांसद संजय सेठ ने दी। वहीं महोत्सव का समापन 19 फरवरी 2023 को होगा। खेल महोत्सव में प्रतियोगिता बालक और महिला दोनों ही वर्ग में खेली जाएंगी। रांची लोकसभा के प्रत्येक क्षेत्र में चयन प्रतियोगिता का आयोजन झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन और संबंधित राज्य खेल संघ के तकनीकी सहयोग से किया जाएगा। इस तीन दिवसीय प्रतियोगिता के दौरान खिलाड़ियों के भोजन, आवास की व्यवस्था की जाएगी। खिलाड़ियों को टी शर्ट, प्रमाण पत्र और मेडल दिया जाएगा।
लगभग रांची लोकसभा से 2000 खिलाड़ी 2000 खिलाड़ी उस खेल महोत्सव में भाग लेंगे। मेरे ख्याल से किसी भी टूर्नामेंट में इतने बड़े खिलाड़ी, इतने बड़े स्तर पर, लोकल स्तर पर, ये पहला प्रयास होगा कि 2000 खिलाड़ी एक लोकसभा क्षेत्र से, झारखंड से नहीं, रांची लोकसभा से 2000 खिलाड़ी भाग लेंगे। और उसमें भैया बहन दोनों का कंपटीशन होगा, बालक बालिका। और झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन और संबंधित संबंधित राज्य खेल संघ का तकनीकी सहयोग हम ले रहे हैं। और वो तकनीकी सहयोग हम तो हम लोग तो बिहाइंड द कर्टेन रहेंगे, लेकिन हम वहां कोई राजनीति नहीं करेंगे, कोई पार्टी का झंडा नहीं रहेगा, झंडा रहेगा खेल का, झंडा रहेगा खिलाड़ी का। और पूरी तरह हम तो सांसद किसी पार्टी के नहीं, हम तो पूरे रांची लोकसभा में 40 लाख जनता के हम प्रतिनिधि हैं, उनके सांसद हैं। और इस 40 लाख लोगों में कैसे आर्चरी के, कैसे आ, आ, योगासन में, वशु में कैसे खिलाड़ी निकले, ये जिम्मेदारी हमारी बनती है। और आ, उस तीन त्रिदिवसीय खेल महोत्सव में ईचागढ़ और सिल्ली से जो खिलाड़ी आएंगे उनके रहने की व्यवस्था खेल गांव में रहेगी।
News Wing के लिए रांची से मनीष झा की रिपोर्ट।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ।